पुरुशों को अपनी दाड़ी के खुर्दुले होने का ऐसा सबसे ज्यादा या तो तब होता है जब वो अपनी लब्द मन को किस करने वाले होते हैं और उनकी दाड़ी उनकी गालों पर चुप जाती है तब एकदम से बच्चे कह देते हैं कि बापा आपकी दाड़ी हमें चुप ती है उस समय पुरुशों को ऐसा लगता है कि उनकी दाड़ी को ज्यादा हे सकते हैं और वो कोई ना कोई उसका ज़रूर ढूंड ले लगते हैं ताकि वो अपनी शेविंग के स्टाइल को भी कॉम कंदिशनर बालों को सुपर सोफ बिनाने के लिए हम चैंपू के बाद कंदिशनर का इस्तिमाद ज़रूर करते हैं थिक उसी तरीके से अपनी दाड़ी पर शैंपू लगाने के बाद कंदिशनर लगाना ना भूले Face Wash जब भी हम Face Wash का इस्तिमार करते हैं तो चहरे की गंदगी साफ हो जाती है कई बार हमारी दाड़ी के अंदर धूल मिट्टी के कंड जमा होने की वज़े से भी चुपना स्टार्ट हो जाती है इसलिए जब भी Face Wash करें तो अपनी दाड़ी पर भी Face Wash लगा कर अच्छे तरीके से चहरे को वाश करें अपनी दाड़ी को ट्रिम करना समय समय पर अपनी दाड़ी को ट्रिम ज़रूर कर लें क्योंकि बड़े हुए बाल काफी ज्यादा चुपने लगते हैं इसलिए हर सही समय पर अपने दाड़ी के बालो को ट्रिम कर लें ऐसा करना भी उन्हें मुलायम बनाने के लिए काफी अच्छा ऑप्षिन है सो दोस्तों ये है आसान से तरीके पूरशो की दाड़ी को मुलायम बनाने के लिए इन्हें जरूर फॉलो करें मेरी व्यूटी से रिलेटिट वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजी